हेलो बच्चों, लेट्स सी द क्वेश्चन. इस क्वेश्चन में हमें दो कर्व दिया है, ठीक है। देखिए पहला कर्व जो है एस वन, उसका इक्वेशन क्या दिया है, टू वाई का स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस का क्या दिया है, वन दिया है, प्लस का वन इक्वल टू क्या है, ज़ीरो, ठीक है। और दूसरा कर्व क्या दिया है, एस टू, एस टू का इक्वेशन क्या है, टू एक्स का square minus two y plus one equal to zero, ठीक है। ये दोनों के दोनों कर्व क्या है, पैराबोला है, ठीक है। और इस पैराबोला के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस किसके इक्वल दिया है, d के इक्वल दिया है। और यहाँ पर हमें क्या एक इक्वेशन दिया है, mod sine theta is equal to two root two d, और हमें क्या करना है, इस इक्वेशन का नंबर ऑफ सॉल्यूशन बताना है, ठीक है। चलिए पहले क्या करते हैं, दोनों कर्व को हम ड्रॉ कर लेते हैं। देखिए क्या है, ये parabola y square equal to two y square minus two x plus one, ये पैराबोला कैसा ओपन होगा, राइटवर्ड्स ओपनिंग क्या होगा, पैराबोला हो जाएगा, ठीक है। कुछ पैराबोला ऐसा बन जाएगा। और ये जो दूसरा पैराबोला दिया है टू एक्स का square minus two y plus one, ये पैराबोला कैसा ओपनिंग अपवर्ड्स हो जाएगा, ठीक है। पैराबोला कैसा खुल जाएगा, ऊपर की तरफ खुलने वाला पैराबोला हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर इन दोनों पैराबोला में एक बात एक बात ध्यान से देखिए कि अगर पहले पैराबोला में एक्स वाई को इंटरचेंज कर देंगे तो मुझे कौन सा पैराबोला मिल जाएगा, दूसरा पैराबोला मिल जाएगा। और अगर दूसरे वाले पैराबोला में अगर हम एक्स वाई को इंटरचेंज कर देंगे, यानी एक्स या वाई को लिख देंगे, वाई की जगह एक्स को लिख देंगे, तो मुझे कौन सा पैराबोला मिल जाएगा, पहला वाला पैराबोला मिल जाएगा। तो देखिए दोनों पैराबोला जो होंगे y equal to x line के अबाउट क्या हो जाएंगे, सिमेट्रिक हो जाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो है हम यहाँ पे y equal to x line draw करने जा रहे हैं। देखिए y equal to x line आपकी कुछ इस तरह से हो जाएगी, ठीक है। दोनों पैराबोला बिल्कुल y equal to x line से कैसे होंगे, इक्विडिस्टेंट होंगे, ठीक है। दोनों parabola y equal to x line के अबाउट क्या हो जाएंगे, सिमेट्रिक हो जाएंगे, ठीक है। अब देखिए दो कर्व के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, दो कर्व के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है या तो दोनों दो पैरेलल टेंजेंट्स के अलोंग निकालते हैं या तो ऑलवेज कॉमन नॉर्मल के अलोंग निकालते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं पैरेलल टेंजेंट के अलोंग जो है निकालूंगा, दोनों कर्व के बीच का जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है उसे पैरेलल टेंजेंट के अलोंग जो है फाइंड करूंगा, ठीक है। देखिए ये दो मैं पैरेलल टेंजेंट जो है यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। एक ये टेंजेंट ये होगी, एक टेंजेंट ये होगी, और मैं इस कुछ इस तरह से क्या करूँगा, दोनों कर्व के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो है फाइंड करूँगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पॉइंट अज्यूम कर लीजिए, सपोज यहाँ पे कोई ए पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स वन कॉमा का वाई वन है, ठीक है। और यहाँ पर कोई बी पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट क्या है, बी पॉइंट जो है इसका कोऑर्डिनेट क्या है, x two comma y two है, ठीक है। और ये ये जो आपका क्या है, ये लाइन है, ये वाई इक्वल टू एक्स है, ठीक है। और ये ये पैराबोला जो है इसका इक्वेशन क्या दिया है, ये जो पैराबोला का इक्वेशन दिया है वाई स्क्वायर इक्वल टू किसके इक्वल दिया है, two x minus one upon two के इक्वल दिया है। और यहाँ पर एक्स स्क्वायर किसके इक्वल दिया है, two y minus one upon किसके इक्वल दिया है, टू के इक्वल दिया है, ठीक है। इसे दोबारा लिख लेते हैं, एक्स स्क्वायर किसके इक्वल दिया है, एक्स स्क्वायर जो है two y minus one upon two के इक्वल दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिए दोनों पैरेलल टेंजेंट होंगी, ये y equal to x line के भी क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर अगर दो लाइन क्या होती है, पैरेलल होती है, तो दोनों के स्लोप का वैल्यू क्या होता है, ऑलवेज इक्वल हो जाता है, ठीक है। तो पहले ये जो एस वन कर्व है इसको हम क्या करते हैं, डिफरेंशिएट करके x one y one comma y x one comma y one पर जो टेंजेंट ड्रॉ किया उसका स्लोप निकालते हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रॉम इक्वेशन वन, इक्वेशन को डिफरेंशिएट करते हैं किसके इक्वल हो जाएगा, four by d y by d x. देखिए four by d y by d x minus का टू इसके इक्वल हो जाएगा जीरो के इक्वल हो जाएगा। दिस इंप्लाइज देखिए d y by d x at point कौन सा है देखिए x one comma y one d y by d x जो है इसका वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगा one upon one upon two by one के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। और हमें पता है कि ये जो टेंजेंट लाइन है y equal to x line के पैरेलल होगी, तो y equal to x line का स्लोप क्या है वन है, तो ये जो टेंजेंट लाइन है इसका भी स्लोप किसके इक्वल हो जाएगा वन के इक्वल हो जाएगा। दिस इंप्लाइज बाई वन किसके इक्वल आ रहा है वन बाई टू के इक्वल आ रहा है। तो देखिए यहाँ से एक्स वन जो होगा किसके इक्वल हो जाएगा, देखिए एक्स वन बाई वन इस कर्व में लाई कर रहे हैं तो एक्स वन तो इस कर्व की इक्वेशन को क्या करेंगे सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर देंगे तो देखिए टू प्लस का वन किसके इक्वल हो जाएगा, ये आपका थ्री बाय टू प्लस का वन यानी किसके इक्वल हो जाएगा थ्री बाई टू के क्या हो जाएगा इक्वल हो जाएगा, ठीक है। X one comma y one किसके इक्वल आ चुका है, दिस इंप्लाइज देखिए यहाँ से जो एक्स एक बार उसको और सिंप्लीफाई करते हैं, अब वन बाई टू रखेंगे तो वन बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। तो one by four plus one three by four, sorry ये क्या आएगा आपका थ्री बाई फोर आएगा। दिस इंप्लाइज देखिए यहाँ से x one comma y one जो है उसका कोऑर्डिनेट क्या आ रहा है one three by four comma one by two आ चुका है, ठीक है। चलिए अब x two comma y two निकालने के लिए जो इक्वेशन टू है इसे हम क्या करते हैं डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या आ जाएगा फोर एक्स माइनस का two times of d y by d x इसके इक्वल आ जाएगा जीरो के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। This implies d y by d x at point कौन सा दिया है x two comma y two, ठीक है। किसके इक्वल दिया है देखिए ट्वाइस ऑफ एक्स वन के इक्वल दिया है, ठीक है। ये भी जो टेंजेंट होगी वाई इक्वल टू एक्स के पैरेलल होगी, y equal to x line का स्लोप क्या है वन है, तो दो लाइन पैरेलल है तो दोनों का स्लोप क्या होता है बराबर हो जाता है। दिस इंप्लाइज देखिए यहाँ से एक्स वन का वैल्यू क्या आ जाएगा वन बाई टू, ठीक है। अब देखिए ये जो आपका सॉरी यहाँ से ये आपका एक्स टू आएगा, सॉरी एक मिस्टेक है क्योंकि एक्स टू पर निकाला है हमने, तो एक्स ये एक्स टू जो है आपका किसके इक्वल आएगा वन के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। दिस इंप्लाइज देखिए यहाँ से एक्स टू का वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगा वन अपॉइंट टू के इक्वल आ जाएगा। अब x two comma y two दोनों इस कर्व में क्या कर रहे हैं लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो दोनों ये तो पॉइंट क्या करेंगे एक्स कर्व की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। चलिए एक्स टू को हम क्या करते हैं इक्वेशन टू में पुट करते हैं, तो देखिए किसके इक्वल आ जाएगा ये one by two plus one three by two, तो ये बाई टू किसके इक्वल आ जाएगा यहीं पे हम लिख देते हैं बाई टू जो है आपका थ्री बाय फोर के जो है इक्वल आ जाएगा, तो ये वन बाई टू कॉमा क्या हो जाएगा थ्री बाय फोर हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसको अगले पेज में प्रोसीड करते हैं। देखिए ए पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या आ रहा है, ये ए पॉइंट जो है ये ये, ये ए वाला पॉइंट है और ये कौन सा बी पॉइंट है, x one comma y one क्या है three by four comma one by two है, ठीक है। और बी पॉइंट जो है इसका कोऑर्डिनेट क्या है one by two comma three by four आया, ठीक है। अब चलिए हम यहाँ से क्या करते हैं शॉर्टेड डिस्टेंस निकाल लेते हैं। तो देखिए d किसके इक्वल हो जाएगा स्क्वायर रूट हो जाएगा three by two three by four minus one by two का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा one by two one by two minus three by four का स्क्वायर, ठीक है। तो बात तो एक ही है, ये क्या हो जाएगा ये आपका रूट टू टाइम्स हो जाएगा डायरेक्टली, यहाँ से क्या आ जाएगा d is equal to हो जाएगा root two times three by four minus one by two, इसको सिंप्लीफाई कर देंगे तो किसके इक्वल आ जाएगा वन बाई फोर के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो रूट टू अपॉन फोर के क्या आ जाएगा इक्वल आ जाएगा, यानी one by two root two के क्या आ जाएगा इक्वल आ जाएगा। तो ये शॉर्टेड डिस्टेंस किसके इक्वल आ चुका है one by two root two के इक्वल आ चुका है। हमें इस इक्वेशन का सोल्यूशन निकालना है, mod sine theta Is equal to two root two d. D किसके इक्वल है? One by two root two के इक्वल है, ठीक है। और किस इंटरवल में निकालना है? Theta belongs to minus pi से टू पाई के इंटरवल में क्या करना है? फाइंड करना है। टू रूट टू से टू रूट टू क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा। तो मॉड sin थीटा जो है इसका वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगा? वन के इक्वल हो जाएगा। दिस इंप्लाइज sin थीटा का वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगा? प्लस माइनस वन के इक्वल हो जाएगा। किस इंटरवल में? Theta belongs to minus pi से टू पाई के बीच में। तो दिस इंप्लाइज देखिए यहाँ से थीटा का वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगा? या तो माइनस पाई बाई टू या तो पाई बाई टू या तो क्या हो जाएगा? थ्री पाई बाई टू के क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा। क्लियरली कितने नंबर ऑफ solution हो जाएंगे आपके? थ्री हो जाएंगे। नंबर ऑफ solution कितने हो जाएंगे? थ्री हो जाएंगे। तो क्लियरली यहाँ से क्या हो जाएगा आपका, हमें नंबर ऑफ solution फाइंड करना था। Clearly three is the right answer. I hope you understood it well. Thank you.